आफ कि वीडियो में बात करेंगे बीए-बेशी वीकॉम के फोर्थ समस्टर के को करिकुलर यानि कि अनिवार प्रेश्ण पत्र के मोस्ट इंपॉर्टन कोईस्टिरें एंसर के और विर्षयम मनह का अर्थ क्या है इसका अर्थ होता है ध्यान से सुन लिजेगा मन का और पराशना से होना ही ध्यान सुने मन का अगला प्रश्ण है कि पंच महा भूत कौन कौन से होते हैं या फिर पंच महा भूत के अंतरगत कौन और दीहान होते हैं। क्या अग्याни एक कि लिए अपने प्रतिसमगर रूप से सच्चा होना पड़ा ने कि विस्ष योग दिवस मनना जाता है वो किस प्रधान मंत्री की अपील से मना जाता है ठीक है तो ध्यार रखेंगे सही जब आप इसका हो जाएगा आपस नमबर भी नरेंद में दीको ठीक है तो इन्होंने 21 जून को विश्य योगा दीवस की रूप में मनाया था ठीक है पहले उसके बाद से दिन प्रतिन मतब की कि हर साल मनाया जाता है अगला प्रशन है कि संपौर कलेंडर वर्ज को सबसे लंबा इन कहुंझ आप कालेंडर देखते एक साल का उसमें सबसे लंबा दिन कोन सा है कि कii से डेिट का तो talk घुक्त। यानि कि 21 जून सबसे लंबा दिन है अगला कि कुछ बिशेश हफ्त मुद्राइग कितनी है कुछ बिशेश हफ्त मुद्राइग कितनी है लागि कुछ इंपॉर्टर नहीं बहुत कम आता है तो आप शेक्णोर भी कर सकते हैं स्फ्रक्र मूथ में उसका नाम बताना है ठोचेदा सही जोग्हाँ 10 सब्सक्राइब ङरे ऐसे योग से कितिनी सारिक आफ़ताओं का बिकास होता है मतलब कि अगर आप योगा करते हैं तो सारिज्डम में आफ़ता है कौण कौन और पार्था है यदि के कौन कोन एक आफ़ता है जिन डेने कौन सा ए ठीक है छे जवाब हो जाएगा छे अनमबर अगला प्रश्ण है कि योग करम ठीक है करमस कौसलम अर्थात कर्म के करने में जो को सलता है उसी का नाम योग है यह जो पंक्ति यह लाइन है यह कथन किसकी है ठीक है अभी किसका है तो ध्यार नखेंगे साही जवाब हो प्रश्ण है कि घेरंड सहिंता की रशना ककी गई थी तो ग्हेरंड शहिंता की जो रशना है जानम फेंगे वो की गई थी सात्रविए सताफदी के उत्रार्द में बार नमबर सही जवाब होगा अगला है कि 1947 से पहले भारत में कितने सारीक विच्छा संसथान थे थी कि प्रत्याहार करने से मानों रोग समाप्त होते हैं इंद्रियों को उनके विशे से अलग कर द्रश्ट प्रयोजन में लगा देना ही रत्याहार है ये कंसे विध्वान का है तो सही जवाब इसका हो जाएका अप्स्यन नंबर कॉनसा अगर आपको मालूं तो बता सकते हैं योगा चोड़ा मड़ी की जी है ठीक है अगला की बहे क्रोध आरस्च अधिक सयन अधिक जागना अधिक भोजन ये बिल्कुल निराहार रहना आज समस दुर्गुणों को योगी सदेव के लिए परिट्याग कर दें ये कथन कौन से विद्वान का है तो यह जो कथन है यह बात है त्यान लखेंगे वह कही अधिक है ये कही गई है अमरत नादो पर निसद का है ठीक है अगला प्रशना एक यम नियम आद के अभ्याफे चित को निर्मल कर जो तिर में आत्मा का फच्छात कार करना कौन सा योग कहलाता है तो इस योग को कहा जाता है राज योग दर अगला की योग सारे एक विच्छायम खेल से सम्बंदित होता है क्योंकि योग से ये क्या होता है तो ये जो होता है योग से त्यार रखेंगे ये योग से होता है फकरात्मा कुर्जा का फंचार भी होता है और सारे इकद्विदिया में ब्रद्दी भी होती है जो बलड है परिफंचर तंत्र फुचारू होता है ये सभी चीजे होती इसले फ़ई जबाब हो जाएगा दानम्र अगला है कि सवासन से लाभ है तो सवासन से जो लाभ है आपको बताना है बहुत महात्पूर करशने तो सवासन से लाभ है सरीर में फोड़ती उमंग उत्वा और संचार होता है और हिर्दे रोगियों तथा तीम रत्ते चाप के रोगियों के लिए लाभ कारी है नींद की कमी चैसे रोगों में लाभ कारी है इसलिए सभी क्योंकि इसकी जरूरत है अगला कि पीठ के बल लेट कर किया जाने वाला आसन कौन सा कहलाता है यानि कि पीठ हालासन विक्या जाता है तो बन्हामां मंध्या रसाइन करके पेट कंगो ठीक करता है और थे अगला की योग सूत्र के रशनाकार कोन है योग सूत्र के रशनाकार का नाम बताना इंप्राटन कोईश्चन ध्यान लखेंगे योग सूत के रश्नाकार का नाम है पतानजली पतानजल द्वारा मनाई गई चित की प्रवित्तियां है पतानजल द्वारा मानी गई चित की प्रवित्तियां है पतानजली द्वारा मानी गई चित की प्रवित्तियां है योगदर्सन के रचेता का नाम मताना है तो उनके मतब कि योगदर्सन के रचेता कौन थे तो सही जबाब इसका हो जाएगा आफ्चिन नमबर जो एक मिनट रखेंगे इसका आफ्तिक दर्शन कितने प्रकार के हैं तो आफ्तिक दर्सन जु है वह हैं शे प्रकार के सही जवाव विश्कार शाएं मैं से कि प्रयवaurais से पीडिट बिक्त को हलाफान नहीं करना चाहिए तो सभी जवाब हो जाएगा इसका अगर आपको मालू है तो जवाब हो जाएगा इसका अधा फिर्दे रोग और अग्त चाप सिल्प डिस्क ठीक है इन सबीचे अराम मिलेगा अगला कि निम्न में से सरीर आसान कौन सा है न किस रोग में लावफ्ड है तो यह जो है वो जो लावफ अवाफ्रत है तो जी कि में नजला में अस्थहवाम है ठीक है सकता है ठीक है तो जा wife से आप 1 अभ्यास Harakad के महा रात से कोई अब पानी के उपर कमल के पत्ते के समान हो सकता है reckon तो द्हान रखेंगे इस प्रस्टेंगा जो सही जवाब हो जाएगा है कि हो जाएगा अप्शन नमबर दा ठीक है प्लावी नहीं है अगला की कुश्चन यह की सरवांग योगदर्सन किसने की दिया तो अर्विंद ने दिया अगला की कौन से दिन अंतर रास्टे फिच्छा कई दस्तापित किया गया है तो सही जवाब इस का हो जाएगा थानक की पॉप्लर कोश्चने सभाब हो जाएगा बानमबर यह की चून अगला है कि इन में से कौन सिवान अंदी के पाँच योग से धान्त में यहें ठीक है तो सही जवाब आप्शन नमबर सावसन्थ ठीक है क्या हृजाँ जवाब सावसन्थ अगला की आनुलो मृलोम Kelsey का लाव क्या है तो अनुलोम को जुंलुक्त रिबा है कि वह इडीके अगला की निम्रिक्शित में से कौन साधन एठास करतान का भाग पर अगर आपको मालूमत जतोड़ाइब इस कि है तो इसी तरह पीडियाफ में आके तो कुछ का अंशन नहीं मिलेगा जो जो कि मैंने लगब लगप परश्न्यों के लिए अब बाकी इस पीडियाफ पे जितने भी कोईस्चिन आपको देखने को मिलेंगे इसके सामने उसका उत्तर लिखाए जी संपा जियें कि जुंबा करनका कौन ले रहाता है यहां सभी जवा ठीक लूबर श 오害 मैं मिल जाएगा और यह पुरी पूरी पीडियाफ है आपको हमारी टेली वंट्चंप मिल जाएगी इसी वीडियो के discussion में टेलिग्राम WhatsApp का लिंक दिया गया यह आपका अपना ही चैनल सक्सेस टू यू है तो सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा बाकी मिलते एक और नए वीडियो के साथ जैन हाला कि यह सौट वीडियो रही है तो इसलिए आपको काफी ज्यादा समस्या होंग कि मतलम कि इस पीडियाफ है तो तो दो स्टो सो कोईश्टन है इस पीडियॉप में ठीक है तो बाकी मिलते हैं कुने वीडियो में जब तक ले जहनं है